नमस्कार दोस्तों, आज Google search engine को कौन नहीं जानता। जब भी हम किसी बात से अनजान होते हैं या फिर हमें उस विषय के बारे में पूरी जानकारी नहीं होती है तो हम झट से Google search engine यूज़ करना पसंद करते हैं। हमें अमुक जिस बात के बारे में जानकारी चाहिए हम Google search engine में लिखते हैं और वो बात हमें फटाफट से पता चल जाती है। लेकिन दोस्तों, आप सभी लोगों को जानकर बहुत ही और आश्चर्य होगा कि हमारा चहीता Google search engine बंद होने के कगार पर है। तो आखिर ऐसे क्या कारण है, ऐसी क्या इंटरनेट की दुनिया में ऐसी क्या क्रांति आई है जिसकी वजह से Google search engine बंद हो सकता है? तो आइए आज के वीडियो में जानते हैं उस इंटरनेट की क्रांति के बारे में जिसके मार्केट में आने के बाद में Google search engine बंद होने के कगार पर आ गया है। तो दोस्तों, उस क्रांतिकारी टूल का नाम है ChatGPT, जिसे openAI ने लॉन्च किया है। और ये ChatGPT ही वो टूल है जिसने इंटरनेट की दुनिया में बादशाहत रखने वाले Google search engine की जड़ें पूरी तरह से हिला के रख दी हैं। और इस ChatGPT की लोकप्रियता का अंदाज़ा आप केवल इस बात से लगा सकते हैं कि महज पाँच दिनों के अंदर ChatGPT ने वन मिलियन सब्सक्राइबर्स का आंकड़ा पूरा कर लिया है। अगर हम इंटरनेट की दुनिया में अवेलेबल लोकप्रिय सोशल मीडिया साइट्स का अगर हम ये डाटा देखें, जो कि आप अभी इस स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, तो जहां नेटफ्लिक्स को वन मिलियन सब्सक्राइबर्स तक पहुंचने में साढ़े तीन साल लगे और फेसबुक को वन मिलियन सब्सक्राइबर्स तक पहुंच पाने में दस महीने लगे और स्पॉटिफाई जो कि म्यूज़िक की एक बहुत अच्छी ऐप है उसको वन मिलियन सब्सक्राइबर का आंकड़ा छूने में पाँच महीने लगे और आपका इंस्टाग्राम जो आप रील्स के लिए यूज़ करते हैं, बहुत अच्छी जो ऐप है, उसको वन मिलियन सब्सक्राइबर का आंकड़ा छूने में ढाई महीने लगे। तो वहीं ChatGPT ने वन मिलियन सब्सक्राइबर का ये आंकड़ा महज पाँच दिनों में पूरा कर लिया है। तो आप समझ सकते हैं कि लोगों में ChatGPT को लेके, उसकी सर्विसेज को लेके कितना क्रेज़ है और वो ChatGPT को कितनी जल्दी अपनाते जा रहे हैं। तो अब मैं आपको थोड़ा विस्तार से समझाता हूँ ChatGPT क्या है। तो देखिए, ChatGPT एक artificialintelligence बेस्ड एक टूल है जो कि हम उससे जो भी सवाल पूछते हैं तो वो उसको टेक्स्ट के फॉर्म में हमारे सामने रख देता है। अब चाहे आप अपने पेरेंट्स को लेटर लिखना चाहें या फिर कोई आपको अमुक जानकारी चाहिए कि जी फला देश में वो जगह कहाँ पर है, वो बस आपको ChatGPT में उसके सर्च टेक्स्ट बॉक्स की जगह पर वो लिखनी है और वो चीज़ें बड़े विस्तार से ChatGPT आपके सामने पेश कर देगा। और इसकी जो सबसे बड़ी खासियत है, जो ये टेक्स्ट जिस तरह से हमारे सामने पेश करता है, फॉर एग्जांपल जैसे आपको अपने पेरेंट्स को लेटर लिखना है तो आप उसकी जो ये लैंग्वेज इतनी अच्छे से इजी लैंग्वेज में बहुत ही अच्छे से आपके सामने प्रस्तुत करता है कि आप उसमें बिल्कुल भी डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि ये जो टेक्स्ट लिखा है किसी रोबो ने लिखा है या किसी ह्यूमन ने लिखा है।
तो आइए अब हम आपको chat GPT के Live Demo पे लेके चलते हैं कि आप किस तरह से chat GPT की सर्विसेज का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको अपने वेब ब्राउज़र में chat dot openAI dot com website पर क्लिक करना है। इस वेबसाइट पर जब आप ब्राउज़र में लिखेंगे फिर उसके बाद आपको दो ऑप्शंस आएंगे, Login और Signup. तो जैसे ही आप Login करेंगे तो आगे जाने पर ये आपसे ईमेल आईडी के बारे में पूछेगा। तो आप अपनी कोई भी ईमेल आईडी इसमें यूज कर सकते हैं और नॉर्मल आप पासवर्ड डाल के ईमेल आईडी पासवर्ड से इस पर आप और साइन इन कर सकते हैं। जब आप करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का वेब पेज डिस्प्ले होगा जिसमें बहुत सारे, देखिए आप देख सकते हैं, एग्जाम्पल्स हैं, कैपेबिलिटीज़ हैं, लिमिटेशंस। तो there are lot of inputs given. फिर आपने क्या करना है, जो भी आपको क्वेरी है, जो भी आपको काम करना है, वो सारी चीज़ें आप इससे चैटबॉट से पूछ सकते हैं। तो जैसे कि हम मान के चलते हैं, आप लिखिए इसमें write a letter to the father. तो जब आप ये लिखेंगे तो ये आपको 10 से 15 सेकंड में एक बहुत ही एक अच्छा लेटर आपके फादर के लिए लिख के देगा। और आप देखेंगे जो इसकी जो लैंग्वेज है वो बड़ी ही इम्प्रेसिव तरीके से लिखी गई है, जो कि हमें ह्यूमंस ऑफ चैटबॉट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं दिखाती है। आइए अब हम थोड़ा और डिटेल में जाते हैं। तो chat GPT के पीछे वो ऐसी कौन सी साइंस है, बैकएंड पे ऐसी क्या कोडिंग काम करती है जिससे कि chat GPT हमारे लिए लेटर्स लिख देता है, हमें किसी भी जानकारी के बारे में बता देता है और वो जो भी हम उससे पूछते हैं वो महज 10 से 15 सेकंड में हमारे सामने उस चीज़ को प्रस्तुत कर दे, कर देता है। तो देखिए, जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया, chat GPT एक artificialintelligence बेस्ड एक टूल है और इसमें क्या है, इसकी हम जो स्मार्ट कोडिंग की बात करें तो दुनिया में अभी तक जितना भी डेटा अवेलेबल है, वो चाहे कोई विकीपीडिया है, कोई इंसाइक्लोपीडिया है, कोई हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, या फिर जो डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं मतलब वर्ल्ड में जो यूज़ करने वाली, और जिस तरह से जो ह्यूमंस और कम्युनिकेट करते हैं, अलग-अलग देशों के लोग आपस में कम्युनिकेट करते हैं, तो ये सारा ज्ञान का भंडार कोडिंग के फॉर्म में chat GPT के अंदर और एक तरीके से इनकॉर्पोरेट किया गया है। और जब भी हम किसी और चीज़ की डिमांड करते हैं, कुछ chat GPT से पूछते हैं, तो उन्हीं रिकॉर्ड्स में से chat GPT हमारे लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर्स को चूज़ करके और उसको हमारे सामने प्रस्तुत कर देता है। तो दोस्तों देखिए, जैसे कि विज्ञान के हमेशा दो पहलू होते हैं, एक होते हैं और क्रिएटिव, एक होते हैं जैसे डिस्ट्रक्टिव। तो अगर हम chat GPT के अभी जो हम और इसके बात करें, जैसे क्रिएटिव, इसके बहुत सारे यूज़ हैं और इसने लोगों की ज़िंदगी सरल बनाई है और जो भी मतलब हमें ज़रूरत होती है, हमें उस ज्ञान से, उस नॉलेज से इसने हमें कनेक्ट कराया है। लेकिन अगर हम इसके कुछ नेगेटिव पहलुओं पर जो हम जोर डालें तो कुछ जो पहलू जिस पर अभी सभी को मतलब शक है कि chat GPT के मार्केट में आने के बाद में जो भी हमारे जो नौकरियाँ हैं भविष्य में वो एक तरीके से कम हो जाएंगी। तो अगर आप मुझसे मेरी व्यक्तिगत राय जानना चाहेंगे कि chat GPT के आने के बाद में वाकई में क्या भविष्य में रोज़गार कम हो जाएंगे, तो मैं इसका जवाब हाँ में भी देना चाहूँगा, ना में भी देना चाहूँगा। तो देखिए, अगर आप इस तरह की किसी नौकरी में बंधे हैं जिसमें क्रिएटिविटी की कमी है, जिसमें एनालिटिकल अप्रोच का यूज़ नहीं होता है, और जो जस्ट एक ऐसी जॉब है जिसमें जो आपके डिलीवरेबल्स हैं वो इतने ईजी हैं जिसको एक मशीन आराम से सीख सकती है, तो आप आराम से और आपकी नौकरी खतरे में आ सकती है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें कि आपकी जो जॉब है कुछ कॉम्प्लेक्स है जिसमें आप एनालिटिकल डाटा से डील करते हैं, चीज़ों को, कॉम्प्लेक्स चीज़ों को सॉल्व करते हैं, तो आपकी नौकरी पर कोई खतरा नहीं आने वाला। और जैसा कि हम आ, बात करें chat GPT की वजह से किन नौकरियों में कमी आ सकती है, तो डेफिनेटली देखिए न्यूज़ एंकर, ये आप डेली अपने घर में न्यूज़ देखते हैं, आज तक देखते हैं, जी न्यूज़ देखते हैं, तो न्यूज़ एंकर एक ऐसा पेशा है जिसमें आने वाले समय में chat GPT जैसे artificialintelligence टूल्स की वजह से रोज़गार में कमी आ सकती है। और इसका एक जीता जागता उदाहरण आज तक ने अभी तक और इम्प्लीमेंट भी कर दिया है, पेश भी कर दिया है आपके सामने। तो आपने देखा होगा शाम को जब सुधीर चौधरी जी का शो डीएनए शाम को रात को नौ बजे आता है, तो उसमें जो आपको देश और दुनिया की जो खबरें देती है एक आर्टिफिशियल और news anchor, artificial intelligence artificial intelligence based news anchor Sana आपको ये देती है। तो ये हमारे आपकी तरह कोई और मानव नहीं है, ये एक रोबो है जो कि और सारी न्यूज़ को पढ़ते हुए हम तक पहुंचाती है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से chat GPT जैसे रोबोज़ का यूज़ करते हुए हमने एक न्यूज़ एंकर को रिप्लेस कर दिया। तो आप सभी के मन में एक डर सता रहा होगा कि आने वाले भविष्य में क्या हम मनुष्य इस chat GPT जैसे रोबोट से हार जाएंगे। तो मेरा ये मानना है कि हम कहीं तक भी इस तरह के रोबोट से, chat GPT से, artificialintelligence बेस्ड टूल से कहीं ना कहीं तक हम हारने वाले नहीं हैं। क्योंकि आप अगर इसमें देखें, क्योंकि हम जो मनुष्य हैं, हमारे अंदर जो सोचने की जो प्रवृत्ति है, जो हम चीज़ों को अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं और हमारे अंदर जो सवाल पूछने की जो और कैपेबिलिटी है वो इन रोबोट्स में नहीं हो सकती। ये बात ज़रूर है कि हमने विश्व का सारा इंसाइक्लोपीडिया इनको दे के इनको इस तरह से ट्रेन किया है कि वो हमारे किसी भी सवाल का जवाब दे सकते हैं। लेकिन आप एक बात का गौर करिए कि ये artificialintelligence बेस्ड रोबो हमसे सवाल नहीं पूछ सकते हैं, because जो नॉलेज अवेलेबल है, जिसके बेस पर इनको प्रोग्राम किया है, हमने कोडिंग दी है, उसके बेस पर ये हमें उस हमारे सवाल का जवाब ज़रूर दे सकते हैं। लेकिन जो एक लॉजिकल रीजनिंग के बेस पर हमारा दिमाग काम करता है, हमारा और माइंड काम करता है, उसके बेस पर ये हमसे सवाल पूछ नहीं सकते। तो मनुष्य को उसकी ये जो और लॉजिकल जो अप्रोच है, यही इन चैट जीपीटी जैसे रोबो से, artificialintelligence बेस्ड इन टूल से सबसे ऊपर रखती है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि भविष्य में हो सकता है कि चैट जीपीटी जैसे टूल आने के बाद में कुछ रोज़गार में कमियां आएँ, लेकिन अगर हम अपने आप को स्किल करते रहेंगे, अपग्रेड करते रहेंगे, तो हमारे ऊपर इस तरह के टूल्स का कुछ भी विपरीत प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं आपको ये जो मैंने आए आज एक नॉलेजेबल जो इंफॉर्मेशन artificialintelligence base chatbot के ऊपर शेयर करी, आपको अत्यंत पसंद आई होगी। तो इसी तरह के टॉपिक से भविष्य में जुड़े रहने के लिए, रूबरू होने के लिए please subscribe to my channel training and blogs by Mohit Singh. और मेरा आपसे वादा है कि इसी तरह की रोचक जानकारियों के साथ में मैं आपसे जुड़ा रहूँगा और आपके सामने इस तरह की जानकारियाँ लाता रहूँगा। तो अगले वीडियो तक लाने तक मैं आपसे विदा लेता हूं। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।